रमजान माह में एक माह का रोजा रखे जाने के बाद आज ईद उल फितर के अवसर पर ईदगाहों में अदा की गई विशेष नमाज। साथ ही देश में अमन और चैन की दुआ मांगकर एक दूसरे को गले लगाकर दी गई मुबारकबाद।
रमजान के पवित्र महीनों में तीस दिनों तक रखे जाने वाले रोजा के बाद आज मुस्लिम समुदाय के लोगों ने ईद का त्यौहार मनाया। मंगलवार को पूरे देश भर में शहर के ईदगाहों सहित मस्जिदों में ईद उल फितर की विशेष नमाज अदा की गई। इसी कड़ी में दुर्ग में भी शहर की मस्जिदों सहित ईदगाह में ईद उल फितर की विशेष नमाज अदा की गई, जिसमें दुर्ग के तकियापारा ईदगाह मैदान में सुबह आठ बजे और गंजपारा ईदगाह में सुबह नौ बजे सहित दुर्ग जामा मस्जिद में नमाज अदा कराई गई। गौरतलब है कि इस्लाम धर्म में रमजान के पवित्र महीने में पूरे माह अल्लाह की इबादत कर रोज़ा रखा जाता है और इसी के आखिरी दिन चांद का दीदार कर ईद मनाई जाती है। इसके चलते आज ईद की विशेष नमाज अदा की जाती है। साथ ही नमाज के बाद खुतबा के समापन पर मौलाना ने दुआ पढ़ी और हजारों हाथों ने एक साथ देश भर में अमन और चैन की दुआएं मांगी। वहीं नमाज पूरी होने के बाद लोगों ने एक दूसरे से गले मिलकर ईद की मुबारकबाद दी। इसी कड़ी में ईद उल फितर के अवसर पर वरिष्ठ कांग्रेस विधायक एवं राज्य भंडार गृह निगम के अध्यक्ष अरुण वोरा, महापौर धीरज बाकलीवाल एवं पिछड़ा वर्ग आयोग के उपाध्यक्ष आर एन वर्मा के साथ तकियापारा, गंजपारा ईदगाह एवं केलाबाड़ी पहुंचे। सभी ने गले मिलकर एक दूसरे को बधाई देकर कहा कि भारत एक भावना प्रधान देश है। यहाँ विभिन्न धर्म और समुदाय के लोग आपसी सौहार्द के साथ एक साथ रहते हैं। कई बार ऐसे अवसर आते हैं जब हिंदू, मुस्लिम, सिख और ईसाई धर्म के बड़े त्यौहार एक ही दिन मनाए जाते हैं। जिस तरह तारीखों में धार्मिक सद्भावना है, उसी तरह हमें आपसी सामंजस्य एवं सद्भावनाएं सदैव बनाए रखनी है। कई विभाजनकारी ताकतें सदैव समाज को बांटने में लगे रहती हैं, किंतु हमारे देश, प्रदेश एवं विशेषकर दुर्ग शहर ने यह दिखाया है कि हम सभी एकजुट हैं। ग्रैंड एशियन न्यूज़ के लिए दुर्ग से Naseem Faruki की रिपोर्ट।